दर्म चक्र प्राकर्टिक सुद्दर्दा से सारा बोर प्राचीनतम मंदिरों में से एक बाबा बासुरी नाथ थाम की इन सब के साथ आईए शुरू करते हैं आज का हमारा प्रोग्राम अज का हमारा धर्म चक्र और धर्म चक्र में सबसे पहले लिए चलते हैं आपको पंडित वैभवनाथ शर्मा के पास जो कि बताएंगे आपको सुख सम्रिद्धी भागेदोश के चमकतारी उपाय और टोने टोटके को नमस्कार मैं हूँ वैभवनाथ शर्मा और आप देख रहे हैं धर्म चक्र आज के इस कारिक्रम में मैं आपको बताने वाला हूँ सुख सम्रिद्धी और भाग्योदय कराने वाले कुछ सरल और चमतकारी उपायों के बारे में भाग्योदय करने के लिए करें ये उपाय तो आपको बहुत अच्छा लाब मिल सकता है अपने सोय भाग्य को जगाने के लिए आप प्राता सुबह उड़ करके जो भी स्वर चल रहा हो वही हात देख करके तीन बार चुमें ततपश्चात वही पाव धर्ती पर रखें और वही कदम आप आगे बढ़ाएं ऐसा नित्य प्रती दिन करने से जीवन की एक आदत बना लेने से निश्चित रूप से भाग्योदय होता है अब आप सोचेंगे कि मैंने कहा जो भी स्वर चल रहा हो ये कैसे जाने इस स्वर का क्या मतलब है जब आप बेड पर उठते हैं सो करके तो स्वर कैसे पहचानते मैं आपको आज टेस्ट करके बताता हूँ प्राक्टिकल आप देखिए आपको अपनी नाकों के आगे अपने हाथ को रखना होता है आप किधर से सांस ले रहे हैं किधर से छोड़ रहे हैं ये चेक करिए अब मुझे अनुभव हुआ कि मैं इस नाक से इस शिद्र से सांस ले रहा हूँ तो मुझे जो है अपना ये वाला पैर आगे बढ़ाना यानि मैं अपना राइट लेग आगे बढ़ाऊंगा इसी प्रकार आप किस शिद्र से स्वास ले रहे हैं और छोड़ रहे हैं ये आपको चेक करना चाहिए ये आपको पता चल जाएगा आप अपने हाथ को रख करके अनुभव कर सकते हैं तो इसी को कहते हैं आयूरवेद में और जोतिश में धर्मशास्त्र में स्वर चलना कहते कौन सा स्वर चल रहा है आप ऐसे अपना स्वर चेक कर लीजे और किसी भी शुब काम को करने से पहले दिन को शुरू करने से पहले अपनी बॉडी को नेचर के साथ ट्यून करना बहुत जरूरी होता है तब आपकी वाइब्रेशन जो है इस यूनिवर्स के साथ मिलेगी और आप जीवन में सक्सस को पापाएंगे तो अपनी बॉडी को ट्यून करिए और दिन के शुरूआत के साथ ही ट्यून करिए बैडूसी के साथ छोड़िए फायदा मिलेगा अब मैं आपको उपाय बताता हूं त्वचा का रोग यदि है अगर आपको इसकिन अलरजी या इस पायंकाल के समय में मिट्टी के एक पात्र में पानी रख करके उसमें सोने की अंगूठी या एक कोई आभूशन आप डाल दें कुछ देर बाद उस पानी से घाव को धोने के बाद अंगूठी निकाल करके रख लें तथा पानी किसी चौराहे पर जो बचा हुआ पानी है क किसी व्यक्ति के व्यापार में बहुत जादा मंदी आ गई है व्यापार नहीं चल रहा है तो क्या उपाय करना चाहिए जो उपाय बताता हूँ इसे आप करेंगे तो आपको फायदा मिलेगा किसी साफ शीशी में सरसों का तेल भर करके उस शीशी को किसी तालाब या बहती नदी के जल में आप जाकर के डाल करके चले आईए शीगरही मंदी का असर जाता रहेगा, समाप्त हो जाएगा और आपका व्यापार जो है चल निकलेगा आपके बिजनस में जाना जाएगे बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो शिकायत करते हैं कि हमें हमेशा अंदर से कुछ एक अंजाना सा भै लगा रहता है अगर आपको बिना किसी कारण भै डर रहता हो या साप बिचू या अन्य जो वन्य पशू है उनका भै आपको सताता रहता हो तो यह उपाय आप करें आपको फायदा मिलेगा बास के पेड़ की जड़ को जला करके उसे कान पर धारन करने से किसी भी प्रकार का भै मिट जाता है मिरगुंडी की जड़ अत्वा मोर पंक घर में रख देने से भी सर्प कभी घर में प्रवेश नहीं करते रवी पुशय योग में प्राप्त सफेज चादर की जड़ लाकर के दाई बुझा पर बांधने से वन पश्वों का भै नहीं रहता साथी अगनी भै से भी छुटकारा मिल जाता है केवडे की जड़ लाकर के कान पर धारन करने से शत्रू भै मिट जाता है ये बहुत सारे सरल से माने हुए उपाए हैं अगर आपके परिवार में कोई रोगरस्त रहता हो तो जो उपाए बताता हूं इसे अवश्य करिए अगर स्वास्त में सुधार ना होता हो तो ये उपाए आपको जरूर करना चाहिए आपको करना यह है कि एक देशी अखंडित पान यानि एक साबूत पान का पत्ता लेना है गुलाब का एक पुश्प लेना है और कुछ बताशे रोगी के उपर से 31 बार आप उतार ले तथा कोई भी आसपास के जो भी चोराहे हों वहाँ पर जाकर के चोराहे पर रख करके चले आईए इसके प्रभाव से रोगी की दशा में शीग्रता से सुधार आने लगता है अब जो उपाय बताता हूँ इसे पारिवारिक सुख शान्ती और समर्दी के लिए हर व्यक्ति को अवश्य करना चाहिए अगर आपके परिवार में अशान्ती रहती है और सुख चैन का अभाव है तो प्रति दिन आपको करना ये है कि रसोई में बनने वाली प्रथम रोटी यानि पहली रोटी के चार भाग कर लें जिसका एक भाग गाय को दूसरा भाग काले कुट्टे को तीसरा भाग कववे को तथा चौथा टुकड़ा जो है किसी चौराहे पर रखवा दे या स्वेम जाकर के आप रखाएं इसके प्रभाव से समस्त दोश दूर हो करके समाप्त हो करके परिवार में सुख शान्ती औ मंगलवार को साथ गांठ हल्दी तथा थोड़ा सा गुड़ ले करके इसके साथ पीतल का एक टुकड़ा ले लीजे इन सब को मिला करके पीले या लाल रंग की पोटली में बांध करके इसको आप बांध लें तथा ससुराल की दिशा में यदि कोई कन्या फेग दे तो वहा गाई का घर हो आपका माय का हो उस दिशा में यदि आप फेकते हैं तो इससे वरवदू में प्रेम बढ़ता है और आपके ससुराल में और माय के दोनों में सुकसम्रिद्धी बनी रहती है किसी कार्य विशेश के लिए घर से निकलते समय एक साबूत नीबू ले करके गाए के गोबर में दबा दें तथा उसके ऊपर थोड़ा सा काम्या सिंदूर छिड़क दें तथा जो भी आप काम के लिए जा रहे हैं वह काम बोल करके चले जाएं तो कार्य निश्चित ही बन जाता है सावन का महीना भगवान शिव की साधना का बहुत विशेश महीना होता है सावन के महीने में जब पहली बरसात होती है तो बहते पानी में विवाह करने से या उस पहले बरसात के पानी के जल से छीटे मारने से भी दुरभाग ये दूर हो जाता है अगर आपके परिवार में कोई लड़की अविवाहित है या उसकी उम्र बहुत जादा हो चुकी है और इसके कारण विवाह होने में रुकावटे आ रही है तो इसके लिए जो मैं उपाय बताता हूँ वो अवश्य करना चाहिए तो करना यह है कि देवतान एकादशी को कच और देव्यानी की मिटी की मूरतें बना करके उन मूरतियों में हल्दी चावल आटे का घोल लगा करके उनकी पूजा करके उने एक लकडी के फटे पर आप उनको लकडी के फटे से ढख लेते हैं फिर उस फटे पर कुमारी कन्या क को बढ़ा दिया जाता है तो उसका विवाँ शीग्र हो जाता है विवा में जो भी बाधा के स्थिती होती है वो दोश जो है वह दूर हो जाता है किस प्रकार राई आपकी दरित्ता निवारण कर सकती है ये भी जान लीजे बहुत अच्छा उपाए पैसों का कोई जुगार अगर आपके लिए नहीं बन पा रहा हो बहुत गंबीर आर्थिक समस्या से आप जूज रहे हो तथा घर में दरित्ता का वास हो गया हो तो ये उपाए किसी भी व्यक्ति को जरूर करना चाहिए एक पानी भरे घड़े में राई के पत्ते डाल करके इस जल को अभी मंत्रित करके जिस भी किसी व्यक्ति को इसनान कराया जाएगा उसकी दरित्ता रोग नश्ट हो जाते हैं अब किस प्रकार से आपको अभी मंत्रित करना है ये भी समझ दीजे इसको म ग्रहों के मंत्र से अभी मंत्रित करें तो आपको फायदा ज्यादा मिलता है आप अपना भविश्य सपने में कैसे जान सकते हैं तो आईए मैं आपको आज उसका भी रास्ता बताता हूँ अगर आप स्वपन में अपने भविश की बात मालूम करना चाहते हैं तो जंगल में जा करके जिस व्रिक्ष पर अमर बेल हो उसकी साथ परिक्रमा करके अमर बेल युक्त एक लकडी को आप तोड़ करके ले आएं फिर उस लकडी को धूप दे करके जला दें तथा लता को सरा आने रख करके विचार करते हुए जिस भी बारे में आप जानना चाहते हैं उस बारे में विचार करते हुए सो जाएगे तो स्वपन में भविश की बात आपको मालूम पड़ जाएगी कि आपका भविश कैसा रहने वाला है वकार या आपका सिद्ध होना है कि नहीं होना ह सारा द्रिश्य आपके सामने एक फिल्म की तरफ चलने लगेगा तो आज मैंने आपको बहुत सारे सरल उपाय बताए आशा करता हूँ इन उपायों को आप जीवन में प्रयोग मिलाएंगे और उनका लाव लेंगे भगवान श्री महादेव आपका कल्यान करें इसी शुप कामना के साथ मुझे आग्या दीजे नमस्कार अभी लेते हैं एक छोटा सा प्रेक प्रेक के बाद आपको बताएंगे भगवान को शहत अर्पित करने की पीछे है क्या मानिता